क्या हो मेरा भाई मोटिवेशन चाहिए मैं अपनी अब्जेवेशन से कुछ आपको बता दूगा इंटरनेट से कुछ सक्सेस्फुल लोगों के बारे में पता करके मैं आपको बता दूगा और उन सक्सेस्फुल लोगों से आप इंस्पैर भी हो जाओगे फिर आप यूटूब पे दूसरी मोटिवेशनल वीडियोस भी देखोगे लेकर फिर किया एक काहणी सुनन, मैं आपको एक काहणी सुना था music काहणी है एक बच्ची है कि नमवी और दसवी कॉलास का एक बच्चा है जो मोटिवेशनल वीडियोस देखता है उसको टेखनोलोजी में बहुत इंटरेस्ट था इंटरेनेट पर कुछ बनाना वेब डिजाइनिंग और क्रेटिव कॉंटेन बनाना वो बस सपने देखता था उस वक्त की बात है वीडियोस देखता था यूट्यूब की ब्राउजिंग हिस्ट्री में अगर उसके देखे तो क्यों मोटिविशनल वीडियोस ही दिखती थी रिसल्ट भाई की थी विल्पावर कमजोर कुछ करने की हिम्मत नहीं होती थी उसके सेल्फ कॉंफिदेंस कमजोर था उसका उसने फिर काम करना शुरू करना अपने विल्पावर पर के कहां दिक्कत कहां कर रहा हूँ मैं उसने देखा कि अगर मैं कोई भी काम करना शुरू करना चाहता हूँ या शुरू करता हूँ तो मैं उस काम पर ज्यावा देखता क्यों नहीं टिक पाता हूँ उसने उस पर काम करा, उसने अपना आपको study करा, उसने बजाए किसी और के opinions ऐसे कैसे अपने life में उतारने कि उसने खुद को study करके समझा किया क्या है जो मेरे लिए कुछ अलग है, अब willpower पर काम कैसे किया, यानि यह जो आलस है उसको पकड़ के रख रहा था, कि कुछ करने क मन ही नहीं कर रहा था, बिस किवल सपने देखने का मज़ा आ रहा था, किवल बड़ी-बड़ी बाते करने का मज़ा आ रहा था, किवल वीडियो देखके रॉंटे खड़े हो रहे थे, लेकिन जब वो वीडियो एंड होती थी, कुछ मिनट हो जाते थे, तो फिर से डाउन ह जाता था, तो उसने देखा कि कुछ करने का मन क्यों नहीं होता है, पता सब कुछ है, नौलेज बहुत है, लेकिन मन नहीं करता है, कि बस करेंगे यार, टाइम है करेंगे, उसको हर बार लगता था, कि वो कभी नकभी बहुत बड़ा करे गई करेगा लोग भी उसको बोलते थे कि तो एक दिन बहुत आगे जाएगा पर आगे जाने के लिए टिकर काम काहा कर रहा था भाई वो काम करता उसमें रिजल्ट नहीं मिलता काम चेंज फिर से दूसरा काम करता result नहीं मिले फिर से काम change लाओ भाई दूसरा काम लो दूसरा क्या कर सकता हूँ मैं वो दूसरा काम भी कर रहा फिर से काम change result नहीं मिला ऐसे से कड़के कि वो लोग काम ही जिन कर रहा थे finally उसने अपना आपको study किया उसने पता किया कि problem क्या है पता सब है, खेल का ख्लाडी हूँ मैं, मेरे पास knowledge सब है, और मुझसे कम जानने वाले भी मुझसे ज़्यादा आगए है, तो अटक काहा हूँ मैं, वो देखता बागी यह बंदा मुझसे कम जानता है, मुझसे बाद में आया, फिरी भी वो मुझसे आगे कैसे है, फिर उसको को समझ में आया कि भाई hard work beats talent talent कोई खाम का नहीं है अगर hard work नहीं हो रहा है लगातर और एक बात जो मैं आपको बोलने वाला हूँ उसको कहीं पर लिख कर रख दो वो जिंदगी भर आपके काम आने वाली है वो बात क्या है मतलब मेरी पूरी जिंदगी मैं इससे बड़ी और कोई है नहीं मेरी लिए वो सीख है कि अगर किसी इंसान को एक चीज पर टिकना आ गया किसी भी काम पर टिकना आ गया उससे खत्रनाक और कोई नहीं है उसको नहीं आरा सकते है उसका talent कम है तब भी चलेगा वो कम होसियार है कम intelligent है चलेगा उसको टिकना आ गया ना उसको talented इंसान भी नहीं हरा सकता ये टिकना आता कहा से है जिस तरह body बिलाने के लिए पहले कम वजन उठाती हो फिर जाते उठाते हो वो power धिरे धिरे बढ़ती है जैसे आज 5 kg की plates लगई chest की exercise लगाने के लिए तो धिरे जैसे आप रोज जिम जाओगे तो 15-20 दिन के बाद में आप उसको बढ़ा होगे 5-10 करोगे फिर 20 करोगे दिमाग ठीक इसी तरह काम करता है उसी तरह दिमाग कभी हार ना माने दिमाग जो है कभी हार ना माने टिक कर काम करते रहे ये तब बनेगा जब छुटी-छुटी प्राब्लम पर टिकना आ जाएगा जैसे आज 5 किलो की प्राब्लम जेलना सीख रहे हो तो कल 10 किलो की प्राब्लम की प्रैक्टिस करो इस तरह से बढ़ेगी आपकी विल्पावर जोश में नहीं हाना मेरे भाई जैसे जीम जाकर डियर्क 50 किलो का बजन नहीं उठाना है उसी तरह मोटिवेट होकर आपको कल की कल टाइम मशीन नहीं बनानी है मैंने ये वीडियो बनाई है आपने ये वीडियो देखी है तो अभी ही आपकी विल्पावर नहीं बढ़ जाएगी वो ठीक वैसे बढ़ेगी जैसे आपके वजन उठाने की capability बढ़ दी है आज अगर आप किसी भी काम पर किवल 10 दिन तक ही टिक सकते हो 11 दिन में आप बोर हो जाते हो उसको give up कर दे तो छोड़ देते हो आप उसको तो practice करो कि कैसे आप 20 दिन तक टिक सकते हो फिर एक महीन फिर छेह महीन है इसे कहते है practical तरीके से चीजों को life में उतारना और जिस दिन boring से boring subject पर टिकना आ गया खतम यहां से शुरात हो जाईगी अदग चीज की उस दिन से आपके अंदर एक ऐसी शक्ती का जन्म हो जाएगा कि आप बिना motivate हुई भी काम करने लोगे जोश में थोड़ी मेलद खरनी है वो तो कल सुबह तक खदम हो जाएगा रात को बस कहां की कहां उठते हम सुबह उठती है फिर से सब चला जाता है हमें लगातर चलना है देड़ तक चलना है ज्यादा excited हो गए तो जल्दी खेल जाता हो जाएगा समझ गए अरे मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ भाई कहां धियान जा रहा है मैं काम की बात कर रहा हूँ और जितने लोगों ने मुझे टेलिग्राम पर फॉलो नहीं कर रहा है तो आप मुझे टेलिग्राम पर जॉइन करोगे तो वहाँ पर मैं आपको बता दूगा कि मेरी वीडियो आज जोगी है तो अभी आप मुझे टेलिग्राम पर फॉलो कर सकते हो अभी इंस्टाल नहीं कर रहा है तो छोटे से यह आप है यार इंस्टाल कर दो उसको अभी तक के लिए इस वीडियो में सरफ इतना ही कमेंट का आपको मैं वेट कर रहा हूँ मिलते हैं अगली वीडियो में विश्चियो आल दे वरी बैस्ट मैं शेकेल कुलमित्रा से आपके सपनों को सपोर्ट करता हूँ